Hello my dear students, और भाई कैसे हैं आप सब लोग? आई होप, आशा करता हूं भाई कि आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी, ठीक है। तो सब लोग अच्छे से पढ़ते रहते हैं, तैयारी कर रहे होगे और मॉक टेस्ट देके अपनी प्रिपरेशन भी देख ली होगी कि कितने लेवल का आपने तैयारी की है। लेकिन हम यहाँ प्रैक्टिस करा रहे हैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बिल्कुल मतलब समझो कट टू कट कॉन्सेप्ट है कि आपका पेपर कैसा आएगा ये आपको सीधे सीधे पता चल गया। ऐसा भी नहीं है कि हमने दो क्वेश्चन पेपर करा दिए जैसे आपको लगा हो कि सर दो से क्या पता चलता है। हम लगातार आपको क्वेश्चन पेपर डिस्कस करा रहे हैं प्रीवियस ईयर के। आप इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करो, ठीक है। एक पेन पेपर पास में रखो। मैं आपको बताता हूँ कि भाई क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने का बड़ा सीधा तरीका है। जब भी आप कोई मॉक टेस्ट दें या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करें, ठीक, आपके पास 25 क्वेश्चन हैं, you have 25 questions to go. आपको इसको तीन कैटेगरी समझ लेनी है। पहली कैटेगरी बच्चे वो है जो आपको आता है नोन, ठीक है, ये आपको सबको पता है, इसमें 100% आपको आता ही है, ठीक है। सेकंड कैटेगरी है डाउटफुल, ये मेरे डाउटफुल कैटेगरी है, यानी कि 50-50 में मैं इसमें आंसर मार्क कर लेता हूँ। और थर्ड कैटेगरी होती है बेटा न्यू, जो मेरे लिए बिल्कुल नया है, ठीक है। ये आपको पता करना चाहिए कि आपको ऐसे लिखना होगा, ठीक है ना, कि ये नोन है, ये बेटा डाउटफुल है और ये न्यू है, ठीक है। तो अगर हम देखें तो मेहनत कहाँ करनी है, देखो ये आता है तो यहाँ तो ज़ीरो मेहनत हो गई। अब मान लो एक रेशियो हो सकता है आपका 10%, 20%, 50%, इतना आपको आता ही है। बेटा डाउटफुल का भी एक अपना रेशियो होता होगा, मानो 50% आपके लिए डाउटफुल है, तो अगर आप इस डाउटफुल वाले कॉन्सेप्ट को दो बार रिवीजन कर लें तो ये 100% हो गया। तो आपने ये दोनों सेक्शन यदि पूरे कर लिए तो जो न्यू है वो बहुत कम होता है। अगर आप किसी पेपर में न्यू का रेशियो देखें तो 25 क्वेश्चन में से मुश्किल से 2 से 3 क्वेश्चन नहीं हो सकते हैं, 2 क्वेश्चन नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत कम है। तो ये सेक्शन आपको तैयार करना है और न्यू वाले को आपको अलग से रखना है, ठीक है। तो ऐसे बेटे जब आप पेपर सॉल्व करते हो तो आप हमेशा आगे बढ़ते रहते हो, आपको दिखता है कि आपने चीज़ों में चेंज किया है, ठीक है। चलो तो शुरुआत करते हैं बच्चों आपका previous year paper. Pen paper आपके पास होना चाहिए, बस आपको ये देखना है कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन ही आपका है select the incorrectly spelled word. यहाँ कौन सी स्पेलिंग गलत होगी जल्दी से मुझे बताएंगे, बताओ जल्दी से करो क्या आंसर होगा। देखो बड़ा सीधा तरीका है भाई स्पेलिंग एरर्स का। होता क्या है कि स्पेलिंग कभी गलत नहीं लगती है, क्योंकि ये क्या करते हैं, ये साउंड से स्पेलिंग को बना देते हैं। जैसे पहले ही वर्ड लिखा इंफॉर्मेशनल, आप पढ़ने में तो सही लग रहा है, लेकिन यदि मैं लिखूं तो I N F O R M A T I O N, information ये होता है तो टी आई ओ एन, तो इसी से तो बनेगा इंफॉर्मेशनल। अब एस से कैसे बन जाएगा, तो करेक्ट आंसर समझ आ गया, A will be the correct answer, क्योंकि ये स्पेलिंग बेटा गलत है क्योंकि ये इंफॉर्मेशन से बनी है। तो आप वर्ड्स को ब्रेक करके भी उन्हें समझ सकते हैं, इससे आपको करेक्ट आंसर मिलने लग जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, नेक्स्ट बताओ।
नेक्स्ट है आपका select the most appropriate option to substitute the underline segment in the given sentence. ये जो अंडरलाइन सेक्शन है इसको आपको बदलना है, मतलब यहाँ ये बिल्कुल नहीं कहा गया कि करेक्ट है इनकरेक्ट है, बस आपको चेंज करना है। क्या लिखा गया? My sincerity and patience drove me through all odds and problems of life. My sincerity and patience drove me through all odds and problems of life. Carried me, flew me, ran me या लिफ्टेड मी। क्या आंसर होगा? मेरी सिंसियरिटी और पेशेंस ने, मेरे अंदर सिंसियरिटी है, मैं काम करता हूँ, मेरे अंदर पेशेंस है, ड्रॉव मी खींचता है through all odds and problems of life, सारे ओड्स एंड प्रॉब्लम से खींच दिया, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ड्रॉ माने खींचना होगा, फ्लू माने उड़ जाना, रन माने भाग जाना, लिफ्टेड माने उठा देना, तो बेटा कैरिड मी होगा। कैरिड मी होता है कि मैं सब कुछ से निकाल के लेके आऊँ, carried me will be the correct answer, ठीक है। Drove me means to motivate करना, कंपेल करना और impel one to do something, and the same answer होता है बेटा कैरिड मी का, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, चलो थर्ड क्वेश्चन सॉल्व करो। 25 क्वेश्चन से देखो ये पेपर हम 25 टू 30 मिनट्स के बीच में सॉल्व करने वाले हैं। अगर हम पेपर की बात करें एग्जामिनेशन हॉल में तो आपको 12 से 15 मिनट मिलते हैं। तो आप ये सोचो यहाँ थोड़ा सा टाइम बढ़ेगा क्योंकि हमें आपको कम्युनिकेट भी करना, चीज़ें समझानी भी है, लेकिन हम इसको इतना लंबा नहीं खींचेंगे कि 45 मिनट करने वाले हैं। 25 टू 30 मैक्सिमम टाइम होगा। She was within a hair's breadth of winning. बेटा हेयर्स ब्रेथ एक ऐसा मुहावरा है जो मैं ये कह सकता हूँ कि सभी को आता होगा। मैं ये कह दूं कि नहीं यार ये तो बहुत मुश्किल दिया गया, बिल्कुल आसान सा है। बात सिर्फ इतनी चल रही है कि 25 क्वेश्चंस आते हैं, बस आता आपको बहुत कुछ है, लेकिन वो ये ना कि पेपर में जो जल्दबाजी में क्वेश्चन गलत होते हैं वो ना गलत हों। उसके लिए एक ही तरीका है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। लाइन याद रखो, practice makes a man perfect. तो हमने कहा she was within a hair's breadth of winning, तो बिल्कुल क्लोज है, तो narrow margin will be the correct answer. बिल्कुल पास में होना नैरो मार्जिन होगा, ठीक है, कि बाल बाल बच जाना, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट है he is an excessively enthusiastic and strict follower of Judaism, ठीक है। कौन है बच्चों? He is an excessively enthusiastic and strict follower of Judaism, ठीक है। जूडिज्म का वो आ, क्या है बच्चों? फॉलोअर है। तो select the most appropriate option that can substitute the underline word. अब इसके लिए क्या हो सकता है बेटा? जैनिसरी हो सकता है, जियोनिस्ट हो सकता है, जेलट हो सकता है, हीलर हो सकता है। बताओ क्या आंसर होगा। जब कोई किसी के लिए बहुत ज़्यादा एंथुजियास्टिक होता है, समझना, बहुत एंथुजियास्टिक होता है एक्सेसिवली, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं फुल ऑफ जील है। तो ये इसका बेटा करेक्ट आंसर होगा। कहते हैं ना उसके अंदर बहुत जील है, आर्डेंट फॉलोअर है किसी चीज़ का। अब अगर हम कहते हैं Janissary, a member of the Turkish infantry, ये तो मेंबर होता है उसका। आपने कहा Zionist, a supporter of Zionism, Zionism का सपोर्टर होता है। जेलोट मतलब उत्साह होता है और हीलर मतलब जो हील करता है, ठीक है, मेड टू रिपेयर समथिंग, जो वुंड है उनको हील करने वाला। तो हमें समझ आ गया कि जो फॉलोअर है, आर्डेंट फॉलोअर है, उसको जेलोट कहा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ।
नेक्स्ट है आपका select the incorrectly spelled word. अब फिर से बताएं कौन सी स्पेलिंग गलत है। अब ये बेटा प्रीवियस ईयर पेपर है, ये एक और बात समझना, ये ऐसा नहीं है कि हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको निकाल के दिए 25, नहीं, ये ऐसा ही पेपर आया था, ये कंप्लीट शिफ्ट है 25 क्वेश्चंस की। ये क्वेश्चन कैरिड नहीं है, कभी आपको लगे कि इसे स्पेलिंग एरर्स इतने कैसे आ गए, तो ये बिल्कुल एज अ टिज पेपर आया है आपका, ठीक है ना, सेम शिफ्ट है, वही हम आपको करा रहे हैं। तो क्या होगा, कौन सी स्पेलिंग गलत है यहाँ पर, एंथुजियाज्म या फिर एकम्प्लिशमेंट या फिर बेटा कन्वीनियंस या फिर ऑक्सिलरी। जल्दी से बताएं क्या करेक्ट स्पेलिंग होगी, क्या करेक्ट आंसर होगा, बताओ भाई क्या आंसर होगा। अब देखो A double C O M P L I S H आ गया बेटा याद, एकम्प्लिश। क्या आता है, डबल सी, क्या लिखा गया, सिंगल सी, आ गया याद। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर यही स्पेलिंग कर रहे थे, इसमें डबल सी आना चाहिए, मार्क कर देते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, नेक्स्ट आप बताएंगे। Her writing is very illegible and so she loses marks in her exam. क्या आंसर होगा? अब आपको करना क्या है, देखो ये दिया गया select the most appropriate option that can substitute the underline part in the given sentence. तो आपको लग रहा होगा कि इसे जो स्पेलिंग है यही गलत है, और अगर आप देखें तो सारी स्पेलिंग उसके जैसी लिखी गई है। एलिजिबल डबल जी लगा दिया गया, सिंगल जी है, फिर यहाँ पे I double L I E G I B L E है, तो यहाँ कौन सी स्पेलिंग सही होगी, ठीक है, कौन सी स्पेलिंग आपको लगता है। लेकिन उन्होंने अलग आंसर भी दिया इलीगल, ठीक है। तो आपको बताना है कि राइटिंग के लिए कौन सा वर्ड सही होगा। जल्दी से आंसर मार्क करो। देखो जब कुछ पढ़ा नहीं जाता है, जब कुछ पढ़ा जाता है तो उसको लेजिबल कहते हैं, और जब कुछ नहीं पढ़ा जाता उसको इलेजिबल कहते हैं, उसको इलीगल नहीं कहते, इलीगल तो ट्रेड होता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा, सी करेक्ट आंसर होगा, इसको मार्क कर देंगे, सी यहाँ करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, यही आंसर है। बढ़िया, नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे आपको समझो, my uncle is doing business in Hyderabad for the last ten days. My uncle is doing business in Hyderabad for the last ten days. तो जो इज डूइंग है इसके प्लेस पे क्या आना चाहिए, हैज बीन डूइंग आना चाहिए, नो सब्सटीट्यूशन रिक्वायर्ड, ये तो सही ही लिखा गया है, या फिर डिड आएगा या फिर डूइंग आएगा, बताओ क्या आंसर होगा, करो जल्दी से क्वेश्चन का आंसर दो भाई, बहुत ज्यादा टाइम नहीं लेना है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। क्या समझ आ गया? हम यहाँ देख पा रहे हैं जो इज डूइंग लिखा गया तो कंटिन्यूअस है, और ये जो लिखा गया बेटा लास्ट टेन ईयर्स सिंस या फॉर, ये आता है आपका टाइम। तो जब कोई चीज स्पैन में शो होती है टाइम के साथ में तो किस में लिखी जाती है, वो लिखी जाती है बेटा परफेक्ट या परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, परफेक्ट नहीं है, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होगा। परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस कहाँ लिखा गया, ए पार्ट में, तो यही इसका करेक्ट आंसर मार्क कर दिया जाएगा, यही इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर होगा हैज बीन डूइंग, ठीक है, आंसर होगा।
नेक्स्ट आते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, नेक्स्ट बताओ। क्वेश्चन नंबर एट कहता है the party was so amazing that everyone hated leaving it. आपको जो वर्ड दिया है ना ब्रेक ब्रैकेट में हेटेड, इसका अप्रोप्रिएट सिनोनिम बताना है। देखो आप इस बार सी एच एस एल में एक बात देखेंगे, जो क्वेश्चंस है ना वो वैसे ही है, मतलब ये डायरेक्ट भी कह सकते थे कि यहाँ क्या वर्ड आएगा या इस वर्ड का सिनोनिम क्या होगा, लेकिन उन्होंने कुछ अलग अलग तरीके से प्रेजेंटेशन दी है। And sometimes what happen in the exam कि if you are not checking all the presentations, तो कभी-कभी बिकॉज ऑफ प्रेजेंटेशंस आप कुछ क्वेश्चंस को गलत कर देते हैं। तो गलत नहीं करना, सीधे सीधे कहता है the party was so amazing that everyone hated leaving it. हर कोई उसको छोड़ना नहीं चाहता, हेट करता है लीव करने के लिए। तो लोथिड होगा, एनहेंस्ड होगा, रेवर्ड होगा, एम्ब्रेस्ड होगा। इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी ब्रेक कर सकते थे। कैसे देखो, अगर मैं कह रहा हूं कि पार्टी अमेजिंग थी तो हेट तो सबको पता है, हेट का सिनोनिम क्या होगा। हेट एक नेगेटिव वर्ड है, एनहेंस कर देना, बढ़ा देना पॉजिटिव वर्ड है, रेवर पवित्र पॉजिटिव वर्ड है, रिस्पेक्ट और बेटा एम्ब्रेस्ड गले लगा लेना पॉजिटिव वर्ड है। तो एक ही बचा नेगेटिव वर्ड, यही आंसर होगा, बात खत्म हो गई। तो ऐसे आप इसको ब्रेक कर सकते हैं, ठीक है। पॉजिटिव नेगेटिव करके बेटा क्वेश्चंस निकल जाते हैं, लेकिन पॉजिटिव नेगेटिव ब्रेक करने के लिए भी वर्ड्स की नॉलेज होना बहुत जरूरी है। ऐसा नहीं है कि खुद ही पॉजिटिव नेगेटिव हो जाता है। नेक्स्ट आ जाओ, तो करेक्ट आंसर ये होगा। नेक्स्ट मार्क करते हैं। Select the most appropriate synonym of the given, uh, word given in the brackets to fill the blank. बताओ क्या आंसर होगा, सिनोनिम ही बताना है। Doing adventure sports in banned for athletics, athlete, athletes as it can be perilous. क्या आंसर होगा बताओ बच्चे। Doing adventure sports is banned for athletes as it can be perilous. Reliable होगा, वर्थलेस होगा, एडवेंचरस होगा या ट्रेचरस होगा। आंसर बताओ क्या आंसर होगा, करो बच्चे आंसर। ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, इसके ऑप्शंस में आप फंस सकते हैं। जैसे देखो क्या लिखा गया है, doing adventure sports, adventure sports करना इज बैंड किसके लिए, फॉर एथलीट्स के लिए, ठीक है। एज इट कैन बी, जैसा कि ऐसा हो सकता है पेरिलस। अब ये एडवेंचर स्पोर्ट करना मना है तो ये क्या बैन कर दिया गया, क्योंकि ये पेरिलस है। पेरिलस का मतलब होता है डेंजर यानी कि खतरनाक। अब खतरनाक का सिनोनिम रिलायबल नहीं हो सकता है, वर्थलेस नहीं हो सकता है। We have the problem here. तो हमें लगता है कि एडवेंचरस होना चाहिए। एडवेंचरस का मतलब होता है कि जहां एक्साइटमेंट है एंड समटाइम्स रिस्क इन्वॉल्व है, ठीक है। लेकिन ट्रेचरस का मतलब होता है बेटे जो पूरी तरीके से रिस्की है। तो करेक्ट आंसर इसका डी होगा। कुछ बच्चे इसका सी आंसर मार्क कर रहे हैं, ठीक है। करेक्ट आंसर इसका डी होगा। नेक्स्ट आ जाओ। आपको हर क्वेश्चन के बाद कंप्लीट एक्सप्लेनेशन मिलेगी, आप आराम से रोक के वीडियो उसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ। The library building was renovated in two thousand in twenty twenty, ठीक है।
The library building was renovated in 2020। अब आपको बताना है कि इसका एक्टिव या पैसिव वॉइस क्या होगा। तो अगर ये एक्टिव है तो पैसिव बना दो और पैसिव है तो एक्टिव बना दो। वर रिनोवेटिंग होगा या फिर बेटा हैड रिनोवेटेड होगा, रिनोवेटेड होगा या फिर डिड रिनोवेटिंग होगा। देखो समझो, मुझे तो बस ऐसे थोड़ा सा समझ आता है, वही मैं आपको बता रहा हूँ क्या है। The library building was renovated. अब जब हमको पता है अगर हम कभी भी बी वर्ब के साथ प्लस करके वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दें तो ये हमेशा क्या होगा, ये हमेशा पैसिव वॉइस होगा। तो एक है पैसिव वॉइस, इसका एक्टिव बनाना है। ऑप्शन में भी पूछा गया एक्टिव वॉइस बना दो, ठीक है। अब ये बना पास्ट इंडेफिनिट का, तो मुझे इतना पता है कि इसकी सेकंड फॉर्म क्या होगी, रिनोवेटेड होगी। बस आप ये देखो कहाँ रिनोवेटेड लिखा गया है, ठीक है, कहाँ रिनोवेटेड लिखा गया ये देखते चले जाओ। पहला वर्क के साथ रिनोवेटिंग लिख गया, टेंस चेंज हो गया, कॉन्टिन्यूस आंसर नहीं हो सकता है। हैड के साथ रिनोवेटेड लिख दिया बेटा, परफेक्ट बन गया, टेंस चेंज नहीं होता एक्टिव पैसिव में, याद रखेंगे। रिनोवेटेड आंसर हो सकता है और डिड रिनोवेटिंग कोई स्ट्रक्चर होता ही नहीं है, तो ये तो कोई स्ट्रक्चर ही नहीं होता English में, फिक्स है, गलत ही होगा। ये वाला क्यों गलत है, क्योंकि परफेक्ट बना दिया, और ये क्यों गलत है, क्योंकि कॉन्टिन्यूस बना दिया। एक्टिव पैसिव में दो बातों का बहुत ध्यान रखा जाता है। पहला, ना तो कभी टेंस चेंज होता है, इंडेफिनिट का इंडेफिनिट होगा, कॉन्टिन्यूस का कॉन्टिन्यूस और परफेक्ट का परफेक्ट होगा, और ना ही कभी बेटा क्या चेंज होता है, ना ही कभी टाइम चेंज होता है, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान रखा करें, क्वेश्चन बन जाएगा। तो करेक्ट आंसर समझ आ गया होगा, इसका करेक्ट आंसर सी होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, select the option that expresses the given sentence in active voice. बताओ इसका एक्टिव वॉइस क्या होगा, फिर से करो। Has the assignment been uploaded, बताएं क्या आंसर होगा, ठीक है। चलो समझते हैं। देखो मैंने आपको बताया था be plus third form passive voice होगा, तो पता तो चल गया। अब ये बताओ जब ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो यहाँ हैज होगा या फिर हैव होगा, हेल्पिंग वर्ब तो यही रहेगी, ठीक है। अब होगा क्या, हैज हैव के बाद एक्टिव वॉइस बनाने के बीन हट जाएगा और दूसरा वर्ड हो जाएगा U P L O A D E D uploaded. ये है बेटा, हैज हैव के बाद सीधे सीधे अपलोडेड लगा देंगे, ठीक है। जरा चेक करके देखें, पहले में कहा गया हैव ही है, बीन अपलोडेड आंसर नहीं हो सकता क्योंकि पैसिव का पैसिव ही है। हैव है, अपलोडेड है, आंसर हो सकता है। डिड टेंस चेंज हो गया, आंसर नहीं हो सकता। वर टेंस चेंज हो गया, आंसर नहीं हो सकता। बताओ बच्चों आसान लगा भाई, कितना सीधा सीधा है, ऐसे ही तो करना होता है। मतलब अगर मुझे पहले से पता है कि इसका आंसर पॉसिबल क्या-क्या बन सकते हैं तो मैं क्वेश्चन आसानी से मार्क कर दूंगा। अब मुझे पता है कि ये नहीं बन सकता क्योंकि been plus third form passive voice ही होगा, मुझे पता है ये बन सकता है, मुझे पता है कभी नहीं बन सकता क्योंकि हमने टेंस चेंज कर दिया, मुझे पता है कभी नहीं बन सकता क्योंकि हमने टेंस चेंज कर दिया। तो करेक्ट आंसर क्या होगा भाई, करेक्ट आंसर होगा आपका बी, ये आंसर होगा।
नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट बताएं। Coffee is sipped by me, active voice बनाए, coffee is sipped by me, I have sipped coffee, I sip coffee, I have had sipped coffee, I am sipping coffee. ठीक है, करो। देखो यहां लिखा गया कॉफी इज सिप्ड, ये लिखा गया, ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो या तो आंसर क्या होगा बेटा, या तो सिप होगा, ठीक है, या फिर आंसर क्या होगा, या फिर होगा सिप्स। बात क्लियर है। मुझे नहीं पता कि कौन सिप कर रहा है कौन सिप नहीं कर रहा है, मुझे बस इतना पता है कि इसका जो एक्टिव वॉइस बनेगा वो प्रेजेंट इंडेफिनिट का एफर्मेटिव है तो सिप बनेगा, या तो सिप में एस लगेगा नहीं लगेगा, सब्जेक्ट सिंगुलर है तो लग जाएगा, नहीं है तो नहीं लगेगा। अब देखो मैं मिला सकता हूँ, पहले वाले में हैव आ गया, आंसर नहीं होगा क्योंकि ये परफेक्ट बन गया। इंडेफिनिट का आंसर इंडेफिनिट में होगा, परफेक्ट का परफेक्ट में होगा। ये इंडेफिनिट है, ऑप्शन हो सकता है। देखो मैंने कहा हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ है, क्योंकि मुझे बाकी ऑप्शन भी चेक करनी है अभी। फिर मैंने कहा हैव हैड है बेटा, परफेक्ट बन गया, आंसर नहीं हो सकता है। और I am sipping continuous बन गया, आंसर नहीं हो सकता। तो कितना अच्छा तरीका है कि आपको पता है कि ये क्यों नहीं होगा, और जब आप ये काम करते हैं ना कि ये होगा और ये नहीं होगा, आप यकीन मानो आप ज़्यादा अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी पेपर में कुछ क्वेश्चंस हमारी जल्दबाजी से गलत हो जाते हैं, और अगर मैं चारों ऑप्शंस को केयरफुली देख लूं तो मेरे क्वेश्चंस गलत नहीं होंगे, क्योंकि अब मुझे अच्छे से पता है कि ये तीन आंसर नहीं हैं, तो मेरा क्वेश्चन गलत होने के चांसेस भी ना के बराबर हो जाते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं। नेक्स्ट आज तो करेक्ट आंसर समझ आ गया, बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट ट्राई करते हैं। ये है बेटा next question, select the incorrectly spelled word. अब बताओ कौन सी स्पेलिंग यहाँ गलत है, जल्दी से बताएंगे। ये जितनी भी स्पेलिंग्स यहाँ लिखी गई हैं इस वाले में चारों, ये चारों ही स्पेलिंग बेटा बहुत अच्छी हैं। प्रिविलेज में जी नहीं आ, डी नहीं आता है, प्रिविलेज में डी नहीं आता है, बस यही स्पेलिंग गलत है बेटा। बात समझ गए? बाकी सारी के P R I V I L E G L E D G E नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ। His liberal policies were responsible for progress in the community. आपको बताने जो लिबरल वर्ड है इसका अपोजिट क्या होगा। देखो मैं आपको बताऊं, यूजुअली सी एच एस एल में और एसएससी में जो क्वेश्चंस आते थे बस वो वर्ड देते थे, उसका सिनोनिम्स या एंटोनिम्स पूछ लिया जाता था। लेकिन आजकल इनको सेंटेंस में यूज करके देना शुरू कर दिया गया है और आपको सेंटेंस देख के बताना होता है कि सिंगुलर इसका अपोजिट क्या होगा या सिनोनिम क्या होगा, ठीक है, सही है। तो his liberals, liberal माने क्या होता है बेटा? लिबरल का मतलब होता है किसी चीज़ को मुक्त कर देना। तो आपने कहा his liberal policies were responsible for progress in the country. तो लिबरल के लिए क्या होगा कि आपने छोड़ दिया लेकिन आपने बांधना होगा। तो इनफेक्चुअल तो बेकार ही वर्ड है कि भाई कोई इफेक्टिव नहीं है। कंजर्वेटिव आपने सुना होगा, कंजर्वेटिव सोच होती है जो डॉगमेटिक लोग होते हैं।
छोटी सोच, नैरो माइंडेड, ठीक, आंसर हो सकता है। सेंट्रल तो ये सेंटर वाला होगा, और बेटा हिस्टीरिकल हंसी मजाक वाला, तो करेक्ट आंसर कंजर्वेटिव होगा कि आपकी सोच लिबरल नहीं है, कंजर्वेटिव है, खुले दिमाग के नहीं हो, बंद दिमाग के हो, ओपन माइंडेड नहीं हो, नैरो माइंडेड हो। नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट है बच्चों, फिल इन द ब्लैंक्स बताना है आपको। Man power exporters and overseas recruiters commonly in illegal business practices for short term gain. तो क्या आंसर होगा बेटा? Man power exporters and overseas के जो रिक्रूटर्स हैं कॉमनली क्या करते हैं इन इलीगल बिजनेसेस। अब जब आदमी को इलीगल बिजनेस में जुड़ा होता है तो वो ऑनर्ड होता है, इंडल्ज होता है, रेगुलेट करता है, थ्राइव करता है। देखो पहला ही जो ऑप्शन है वो बिल्कुल क्लियर है। कैसे क्लियर है समझो। ये वर्ड बेटा ऑनर्ड होता है नेगेटिव, तो ये आंसर नहीं हो सकता है। किसी को भी अगर कोई इलीगल बिजनेस में है वो ऑनर्ड नहीं हो सकता है, ठीक है। थोड़ी है कि commonly honoured in illegal business, इन्हें इलीगल बिजनेस में ऑनर दिया जाता है, ठीक है। इंडल्ज आपने सुना होगा लिप्त होना, और लिप्त होना एक नेगेटिव वर्ड होता है। रेगुलेटेड हो ही नहीं सकता है, रेगुलेटेड भी रेगुलेशन से बना हुआ है। और थ्राइव्ड माने होता है भरा हुआ, फलता फूलता। तो मुझे पहला ही ऑप्शन सही लग रहा है, यहीं से बात करते हैं। तो commonly indulged in illegal business practices for short term monetary gain, यानी कि छोटे मॉनेटरी गेन के लिए वो क्या करते हैं, इंडल्ज हो जाते हैं इलीगल बिजनेस में, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आपका बी होगा, मार्क कर देते हैं। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे। ग्रीज समवन्स पाम, बेटा किसी की पाम को ग्रीज कर देना, ठीक है। क्या होगा? Go to battle, put in hard work, bribe someone and be jealous of someone, ठीक है। देखो मैं ऐसा करता हूं, कुछ और लिख देता हूं, इसके नीचे एक लिख लेंगे अंडर टेबल मनी, एक तो ये लिखो, ठीक है, और एक लिखो बेटा हश मनी। अब आ गए याद, इन तीनों का मतलब एक ही तो होता है, किसी का हाथ गर्म करना, टेबल के नीचे से पैसे देना, या चुपचाप छुप छुप के चुपचाप पैसे देना। तो करेक्ट आंसर होगा ब्राइब समवन, किसी को रिश्वत या घूस दे देना, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा आपका सी वाला। नेक्स्ट आते हैं, select the incorrectly spelled word. देख लो कितने सारे क्वेश्चंस आए इसके, कौन सी स्पेलिंग इनकरेक्ट होगा? कॉन्शियसनेस, एनसाइक्लोपीडिया, यूफेमिज्म या एम्बेरसमेंट।
करेक्ट स्पेलिंग होगी बेटा एम्बेरसमेंट। मैंने आपको बहुत बार क्लास में कहा होगा स्पेलिंग बहुत पूछी जाती है। E M B A double R A double S आता है, इसमें डबल आर और डबल एस आता है। एम्बेरसमेंट यानी कि शर्मिंदगी होना, ठीक है। E M B A double R A double S M E N T, वो स्पेलिंग करेक्ट होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे। Select the option that will improve the underlined part of the given sentence. She is educated than her sister. तो क्या होगा? For educated, more educated, best educated या गुड एजुकेटेड। अगर आप लगातार CHSL के पेपर हमारे साथ सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, 2022 के, तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा कंडीशन, सॉरी बेटा, जो हमारी डिग्रीज होती हैं वहाँ से क्वेश्चंस बहुत पूछे जा रहे हैं और मुझे लगता है हर पेपर में एक दो क्वेश्चन वहाँ से हैं। जब देन लगा हुआ है तो कंपेरेटिव डिग्री बनेगी और उसको छो उसको लेकर और यहाँ सबको देखते हो, यानी कि पांचों ऑप्शंस में एक ही कंपेरेटिव है, वही आंसर होगा। समझ गए? डिग्रीज का क्वेश्चन और कंडीशनल सेंटेंस का क्वेश्चन आपको सब जगह मिल रहा होगा। नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट है sentences of a paragraph are given below in jumbled order, arrange the sentence in the correct order to form the meaningful and coherent paragraph. Next आ जाओ। ये बच्चे एक पैरा जम्बल्ड सेंटेंसेस हैं, ठीक है, एक बार मिलाते हैं, बताओ क्या होगा। काफ़ी बड़ा, मैंने ये चीज़ देखी बेटा इस बार ऑब्जर्व की कि काफ़ी बड़े वाले पैरा जम्बल्ड सेंटेंसेस दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो चलो यहाँ से आपको दिख रहा होगा, शुरू करते हैं। I went to college from the 11th grade and never went to the 12th grade and skipped another grade earlier, so I was a pretty young fellow at Morehouse. ठीक है, तो किसकी बात हो रही है कुछ नहीं पता चला है, बस ये लिखा गया कि मैं यहाँ गया, ये था ये था, ठीक है। फर्स्ट पर्सन से सेंटेंस शुरू भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि हम इसको गलत मान लेंगे। एट द एज ऑफ 15, ठीक है, एक बात बताओ ये कितने साल का है बेटा? ग्यारह साल का और बारह साल का, यह है 15 का। तो क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि जो ए है उसके बाद बी आना चाहिए? ठीक है, चलें। At the age of 15 I entered Morehouse College and my father and my maternal grandfather had also entered attended, so Morehouse has had three generations of kings. The professors were not caught up in the clutches of state funds and could teach what they wanted with academics freedom and encouraged us in positive quest for the solution in racial ills. ठीक है, तो इसके बाद में ही होना चाहिए। Next, I shall never forget the hardships that I had upon entering college, for though I had been one of the top students in high school, I was still reading at only a 8th grade level. ठीक है, तो 8th ग्रेड लेवल पहले आएगा। तो अब आप ये देखो भाई डी होगा, ठीक है, डी के बाद में ए और बी। अब जरा ऑप्शंस पे नजर डालते हैं, ठीक है, ऑप्शंस पे नजर डालते हैं। देखो ऑप्शंस बड़े सीधे सीधे हैं, अगर आप ऑप्शंस पे नजर डालेंगे तो यहाँ से काफी हद तक आपको आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। सुनो, हमें पता चल गया डी है ए है, ठीक है, डी ए बी है। तो देखते हैं बेटा, बी से शुरुआत कर रखी है, डी है ए है, ठीक। एक बार फिर नजर डालनी पड़ेगी, रुको।
ठीक, तो इसमें अगर मैं देखूँ तो एक क्वेश्चन बेटा ये भी तो मिलता है हमें कि अगर हम देखें जो डी होगा, the professor were not caught up in the clutches, ठीक है, कहीं ना कहीं डी के बाद सी भी होगा। चलो आजो देखते हैं, डी के बाद सी भी है, ठीक है, तो डी के बाद सी यहाँ है, डी के बाद सी है, डी के बाद सी है, डी के बाद ये सी है, ठीक है। काफ़ी कंफ्यूजिंग से ऑप्शन है, एक बार बी से रख के देखते हैं, ठीक। ए से तो शुरू होगा नहीं क्योंकि वो आ, मतलब वहाँ से शुरुआत ही कर रहा है कि अपने बारे में बता रहे हैं, उससे पहले कुछ ना कुछ होना चाहिए भाई, बी से तो शुरू नहीं कर सकते हैं ना, ठीक है, इस ए वाले से। I went to college at the age of 15 I entered Moorhouse College, ठीक है। लेट्स सी यार, कुछ कंफ्यूजन है क्वेश्चन। देखो, at the age of 15 I entered Moorhouse College for my father and my maternal grandfather. ये जनरेशन ऑफ किंग्स के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। तो इसके बाद में बेटा फिर कहेगा कि I shall never forget the hardship, क्योंकि मैं यहाँ गया था ना कॉलेज में और कॉलेज की हार्डशिप यहाँ लिखी गई है, तो बी के बाद डी जो संबंध है वो रहेगा ही रहेगा। तो बी डी यहाँ है, बी डी यहाँ है, बी डी यहाँ नहीं है। अब मिल गया बेटा लॉजिक, ये नहीं है, समझो। देखो क्वेश्चन जो होते हैं ना इस बात पे डिपेंड करते हैं कहाँ का है, तो बी के पहले डी है, ये आंसर नहीं हो सकता है, और बी डी के बीच में रिलेशन तो ये आंसर होगा, ये जो आंसर है ये नहीं हो सकता है, ठीक है। इन दोनों में से एक आंसर निकलेगा बी डी में से, ठीक। तो अब देखते हैं कि ए से शुरू होगा या बी से शुरू होगा, बस ये मिलाना है, अब क्लियर हो जाएगा, अब क्लियर हो जाएगा, क्योंकि एक तो अलग अलग पेज पे है ना बच्चों, बार बार वापस जाना पड़ता है। तो बिल्कुल सही है कि अगर मैं देखता हूँ I went to college from the twelfth grade, मैं कॉलेज गया उसमें, तो अब आप ये वाला बताएंगे बेटा at the age of 15 I enter Moorhouse College, ठीक है। तो बी बता दिया, बी के बाद बता रहा है कि उसके हार्डशिप्स क्या थी, ठीक है, और ये बता रहे हैं इसके एक्सप्लेनेशन कि मैं कॉलेज कैसे गया था। भाई करेक्ट आंसर क्या होगा, ए करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, ए ही करेक्ट आंसर होगा, मार्क करते हैं। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, नेक्स्ट बताएं। नेक्स्ट है I keep telling myself how I am lucky to have such wonderful sisters. I keep telling, बेटा मैं बताते रहता हूँ माई सेल्फ खुद को, how I am lucky to such, to have such wonderful sisters, ठीक है। अब हाउ आई एम लकी होगा या हाउ एम आई होगा, क्वेश्चन ये आता है कि भाई जब हम देखते हैं कि हमने कहा कि हाउ एम आई लकी होगा या हाउ लकी आई एम होगा, तो जो हाउ वाले सेंटेंसेज हैं आपने सुना होगा, ऐसे कहते हैं ना हाउ इंटेलिजेंट यू आर. होता क्या है कि इन सारे के सारे सेंटेंसेज में जितने भी आपके एक्सक्लेमेटिव सेंटेंसेज होते हैं इनमें जो वर्ब आती है वो हमेशा लास्ट में रखी जाती है। जैसे आपने कहा what a beautiful weather it is, ऐसे बोलते हैं ना what a beautiful weather it is, how intelligent you are, तो पोजीशन देखो बाद में है ना, तो how lucky I am to have हो सकता है, how lucky I am to having ये आंसर नहीं हो सकता, टू के बाद आई एन जी नहीं आती है। How I am looking for ये आंसर बिल्कुल नहीं है, how I am looking for having ये भी आंसर नहीं होगा, क्योंकि आप स्टेट की बात करो हैविंग की बात कर नहीं कर रहे हो, तो करेक्ट आंसर ए होगा, हाउ लकी आई एम होगा, ठीक है ना, कि मैं कितना लकी हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, नेक्स्ट आ जाओ। ट्वेंटी वन से लेकर बेटा ट्वेंटी फाइव तक ये आपका क्लोज टेस्ट है, एक बार इसको रीड करते हैं पहले क्लोज टेस्ट को पूरा, तब शुरू करेंगे, ठीक है।
देखो एक बार रीड करने से क्या होता है कि क्लोज टेस्ट का जो आइडिया है किस बारे में थीम मिल जाती है। तो जरा थीम पर नजर डालें। हमने कहा but for yoga is a personal journey for everyone as now most people are turning to it not for fitness but for the union of both body and soul. Yoga is an ancient practice that in India it involves movement, meditation and breathing to promote mental and physical well-being. There are many styles of yoga. A person should a style based on their goal and fitness level. If yoga and pranayama are, uh, complemented with other form of spiritual practice to purify the mental body and other bodies, then a person can achieve rapid spiritual progress in his lifetime. Thus a person can make progress to achieve the purpose of life which is to with God. ठीक है, आज शुरू करते हैं। Yoga is a personal journey for everyone as now most people are turning to it. Yoga के बारे में, उसके प्रैक्टिसेस के बारे में, मेंटल और फिजिकल हेल्थ पे क्या चीज़ें पड़ती हैं, उसके फर्क उसके बारे में। Not for fitness, rather change apart alone, but for the union of both body and soul. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? देखो yoga is a personal journey है for everyone as now most people are turning to it. ज़्यादातर लोग इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है। नॉट फॉर फिटनेस, ये सिर्फ फिटनेस के लिए नहीं है, एलोन अकेले, but for the union of both body and soul, दोनों के लिए, ठीक है। डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट कहते हैं yoga is an ancient practice that in India. बेटा योगा एक एंशिएंट प्रैक्टिस है जिसको इंडिया में क्या हुआ था, सेटल्ड हुई थी, कोई केम आई, ओरिजिनेटेड या इन्वॉल्व। तो योगा तो बेटा इंडिया में ओरिजिनेटेड हुई थी, आसान आंसर है सी होगा, ठीक है, ओरिजिनेटेड इन इंडिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं। नेक्स्ट है it involves movement, meditation and breathing, senses, techniques, phrases या परसुएट। भाई क्या क्या होता है, मूवमेंट होता है, मेडिटेशन होता है, ब्रीदिंग की क्या होती है, टेक्निक्स होती हैं। तो करेक्ट आंसर इसका बी होगा, ठीक है, टेक्निक्स होगा। नेक्स्ट आओ, हमने कहा there are many styles of yoga, a person should, बेटा अ पर्सन शुड क्या होगा, चूज होगा, फैमिलियराइज होगा, मेक होगा, स्ट्राइक का style based on their goal and fitness level होगा। तो क्या आंसर होगा, आंसर मार्क करो भाई। There are many styles of yoga, a person should choose, हर आदमी चूज कर सकता है बेटा अपने तरीके से, ठीक है ना, कि आपको ये वाला योगा करना है या ये वाला योगा नहीं करना है, ठीक है, चूज होगा। और ये है आपका last question, if yoga and pranayama are complemented with other forms of spiritual practice to purify the mental body and other bodies, then a person can achieve rapid spiritual progress in his lifetime. Thus, a person can make progress to achieve the purpose of life, which is to compete, progress, merge या मार्क। क्या करेक्ट आंसर होगा बेटा, जल्दी से बताओ। जो रास्ता दिखाता है बेटा गॉड के साथ मिल जाने का, तो merge will be the correct answer, ठीक है। तो ये बच्चों आज का आपका मॉक टेस्ट था। आपको मॉक टेस्ट कैसा लगा? आज ही हम embibe की एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे, so you will get many more mock test here. आपको यहाँ अपने फेवरेट एजुकेटर्स की बुक मिल जाती है, उनके साथ पढ़ने का मौका भी मिल जाता है। आज ही हमारा Telegram Channel ज्वाइन करेंगे, so you will get P D F here.
तो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, till then take care, bye bye, जय हिंद।
Keep imbibing. We believe in you.